नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Ayurveda Expert पर। दोस्तों, हम हर साल नई धन की पोटली बनाते हैं। ऐसे में आप सभी ने मुझसे यही सवाल पूछा कि हम पुरानी पोटली का क्या करें। आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि हमें पुरानी पोटली का क्या करना चाहिए जिससे धन आने की निरंतरता बनी रहे। यह देखिए दोस्तों, यह हमारी पुरानी धन की पोटली है जिसे मैंने पिछले साल बनाया था। मैंने एक लाल कपड़े में सभी सामग्रियों को मौली से बांधकर और यह जालीनुमा पोटली में रखा था। यह देखिए, मैं अपनी पोटली आपको निकाल कर बताती हूँ। सबसे पहले हम अपना कलावा खोलेंगे और यह देखिए, मेरी पोटली की सभी सामग्री सुरक्षित है क्योंकि मैंने इन्हें अच्छे से सुखा कर रखा था। इसमें यह लघु नारियल है, इसके बाद यह कौड़ी मैंने इसमें रखी थी, साथ में यह गोमती चक्र है, मैंने इसमें सुपारी भी रखी थी, साथ में यह काली हल्दी है। इसके अलावा एक रुपये का सिक्का भी इसमें रखा था। साथ में यह शतावर की जड़ है, यह कमल गट्टे के बीज हैं। इसके अलावा यह नाग केसर है, यह लाल गुंजा और यह सफ़ेद गुंजा है। दोस्तों, इन सभी की अलग-अलग संख्या निश्चित रहती है जो कि हमें पोटली में रखनी होती है। दोस्तों, यह पोटली किस दिन खोलना चाहिए और नई पोटली कब बनाना चाहिए, यह भी मैं आपको आज के वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों, यह धन की पोटली कैसे बनाई जाती है, इसके लिए आप हमारे चैनल पर dhan ki potli kaise banaye का वीडियो देख सकते हैं। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। दोस्तों, यह जो सारी सामग्री है जो हम पोटली में रखते हैं, यह सब लक्ष्मी का ही प्रतीक होती हैं। ऐसे में हमें यह ध्यान रखना होता है कि हमारी यह सब सामग्री घर के बाहर न जाए, क्योंकि हम कभी भी लक्ष्मी को घर के बाहर नहीं करते हैं। इस पोटली की सारी सामग्री हम एक प्लेट में रख लेंगे और यह जो लाल कपड़ा है इसको हम धोकर फिर से प्रयोग में ला सकते हैं। आपके घर में जहाँ कहीं भी मिट्टी हो, बगीचा हो, उस जगह पर गड्ढा खोदें और अगर आपके यहाँ बगीचा नहीं है तो आप गमले में भी यह कार्य कर सकते हैं। गड्ढा खोदने के बाद यह देखिए, मैं सबसे पहले उस जगह को गंगा जल से शुद्ध करूंगी, क्योंकि यहाँ पर हम अपनी सारी सामग्री डालने वाले हैं जो कि लक्ष्मी का प्रतीक होती है। अब देखिए, यह सारी सामग्री हम इस गड्ढे में डाल देंगे और इस तरीके से हमारी सामग्री घर के बाहर ना जाकर घर में ही रहती है। इसके बाद हम गड्ढे को अच्छे से बंद कर देंगे।
दोस्तों, आप यह पुरानी पोटली धनतेरस के दिन खोलें और इसकी सामग्री मिट्टी में डालने के बाद फिर शाम को पूजा के वक्त नई पोटली बनाकर उसे अपनी तिजोरी में भली भांति पूजा करने के बाद रख दें। दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि हमें हमारी पुरानी पोटली का क्या करना है। आपको अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।